हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Sugarfree के बारे में। Sugarfree क्या है और क्या Sugarfree सेहत के लिए नुकसानदायक है? क्या Sugarfree का उपयोग हम लंबे समय तक करेंगे तो ये हमारी सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है? और क्या Sugarfree वज़न कम करने में भी काम आता है? Sugarfree को आर्टिफिशियल स्वीटनर भी कहा जाता है। इसको आर्टिफिशियल कहना इसलिए ठीक नहीं है क्योंकि कुछ Sugarfree ऐसे होते हैं जो कि नेचुरल भी होते हैं, इसलिए इसको नॉन कैलोरिक स्वीटनर कहना ज़्यादा उचित होगा। Sugarfree का उपयोग डाइट कोक, कोक ज़ीरो और फैंटा ज़ीरो को बनाने में भी होता है। Sugarfree ऐसा पदार्थ होता है जो कि खाने में मीठा तो होता है, लेकिन इसमें शुगर यानी चीनी नहीं होती है। इसको खाने के बाद ब्लड ग्लूकोज नहीं बढ़ता है। अब बात करते हैं मार्केट में कौन-कौन से Sugarfree अवेलेबल हैं।
ये है Sugarfree गोल्ड। ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला Sugarfree है। डाइट कोक, कोक ज़ीरो में यही इस्तेमाल होता है। ये साधारण शुगर के मुकाबले करीब 200 गुना मीठा होता है। ये टैबलेट और पाउडर दोनों में आता है। पाउडर का इस्तेमाल आप हलवा या खीर आदि में कर सकते हैं। इसमें एस्पार्टम होता है जो बॉडी में जाकर फिनाइल एलेनिन, एस्पार्टिक एसिड तथा मीथेनॉल बनाता है। एस्पार्टिक एसिड तथा फिनाइल एलेनिन दोनों अमीनो एसिड हैं। इसे फिनाइल कीटोन्यूरिया नामक बीमारी में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसका नेगेटिव पॉइंट है कि ये गर्म करने पर ब्रेक हो जाता है, इसीलिए चाय आदि में उबाल नहीं सकते हैं। इसे खाने के बाद थोड़ा सा आफ्टर टेस्ट रह जाता है। प्रेग्नेंट फीमेल और बच्चों में इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये है Sugarfree नेचुरा। ये चीनी से करीब 600 गुना ज़्यादा मीठा होता है। इसमें सुक्रालोज होता है। ये मुंह में मिठास देता है, परंतु इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब नहीं होता है। ये हीट स्टेबल है, अर्थात चाय में उबालने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ज़्यादा मात्रा में लेने पर ये ऑस्मोटिक डायरिया कर सकता है। ये टैबलेट और पाउडर दोनों फॉर्म में आता है। इसकी 500 टैबलेट तीन सौ रुपये में तथा 80 ग्राम पाउडर करीब दो सौ चालीस रुपये का आता है। ये है Sugarfree ग्रीन। ये स्टीविया नामक प्लांट की पत्तियों से निकाला हुआ नेचुरल ग्लाइकोसाइड है। ये चीनी से करीब 200 गुना ज़्यादा मीठा होता है और ये हीट स्टेबल है। ये शरीर में स्टेवियोल में जाकर कन्वर्ट हो जाता है और किडनी से एक्सक्रीट हो जाता है। सैकरीन का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। ये बहुत पुराना Sugarfree है। ये करीब 300 गुना चीनी से ज़्यादा मीठा होता है और आजकल ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता।
अब तक मैंने बताया मार्केट में कौन कौन से Sugarfree पॉपुलर हैं और इनके क्या क्या फ़ायदे और क्या क्या नुकसान हैं। अब बात करते हैं कि क्या लंबे समय तक Sugarfree ले, लेने से क्या ये सेहत के लिए नुकसानदायक हैं। फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन और डायबिटिक एसोसिएशन के अनुसार निर्धारित मात्रा में लंबे समय तक लेने से भी ये नुकसान नहीं करते हैं। देखिए, डायबिटिक पेशेंट को मीठा खाने से इसलिए मना करते हैं क्योंकि या तो उनमें इंसुलिन नहीं होता है या इंसुलिन सही तरह से काम नहीं कर पाता। इसीलिए जब भी वो मीठा खाते हैं उनका ग्लूकोज़ लेवल बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है। Sugarfree में ग्लूकोज़ नहीं होता है, इसलिए Sugarfree डायबिटिक पेशेंट को दिया जा सकता है। मार्केट में तरह तरह के Sugarfree अवेलेबल हैं, तो आप अलग अलग तरह के Sugarfree ट्राई कर सकते हैं। जिस Sugarfree का टेस्ट आपको बहुत पसंद हो उसको आप शुगर के जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मीठा होता है, इसीलिए बहुत ही कम अमाउंट में इस्तेमाल होता है। मार्केट में तरह तरह की चीज़ें अवेलेबल हैं जो कि Sugarfree के नाम से आती हैं, जैसे Sugarfree मिठाइयाँ, Sugarfree बिस्किट्स और कुछ भी। तो आप बाहर की चीज़ों को अवॉइड करिए, क्योंकि आपको भी नहीं पता कि उसमें Sugarfree पड़ा है या नहीं पड़ा है। अगला सवाल है कि क्या Sugarfree से वज़न घटाने में मदद मिलती है? वज़न बढ़ाने में सबसे ज़्यादा जिम्मेदार रिफाइंड शुगर है। रिफाइंड शुगर की मात्रा आपको अपने खाने पीने में कम कर देनी चाहिए। अगर आप मीठा बहुत पसंद करते हैं और अपने टेस्ट से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप Sugarfree को बहुत ही निर्धारित अमाउंट में यूज़ कर सकते हैं बिना अपना वज़न बढ़ाए। अगर आपके घर में कई लोग डायबिटिक हैं और आप उनके लिए फीकी चीज़ें और बाकी के लिए मीठी चीज़ें बनाते हैं तो आप Sugarfree का इस्तेमाल करके एक ही चीज़ तैयार कर सकते हैं। इससे जो डायबिटिक हैं उनका शुगर नहीं बढ़ेगा और बाकी लोगों का वज़न नहीं बढ़ेगा। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी घर में भी जो लोग डायबिटिक हैं उन तक ये बात पहुंच सके। धन्यवाद।